नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 24 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में CA क्वालिफाइड है और अभी जॉब के लिए पूछना चाह रहे हैं कि जॉब करूँ या व्यापार। जॉब मिलने के कब से आसार है? हालाँकि जॉब तो आपको मिलना ही है और ये बात ये भी जानते हैं लॉकडाउन को लेके थोड़ा जॉब में प्रॉब्लम्स आ गई हैं, अभी सभी के आ गई हैं। तो ये जॉब के लिए फोकस्ड रहें या व्यापार, इस दोनों ही चीज़ में ये मुझसे जानना चाह रहे हैं। व्यापार जो CA लोग ऑफिस खोल के रहते हैं ना, उस विषय पर ये बातें करना चाह रहे हैं। तो निश्चिंत रहिए, आपके इस क्वेश्चंस को कवर किया जाएगा। और तीसरा क्वेश्चन है कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, ज़िंदगी पर क्या-क्या अच्छी चीज़ें हैं, क्या बुरी चीज़ें हैं, कितने पैसे कमाऊंगा, कितने आगे बढ़ पाऊंगा, क्या-क्या कर पाऊंगा, सारे एक्सपेक्ट पर चर्चा कर दीजिए। तो निश्चिंत रहे, आपके सारे एक्सपेक्ट पर चर्चा किया जाएगा। तो पहले पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर आपके क्वेश्चंस के तरफ चलेंगे, फिर आपके एनालिसिस को करेंगे। तो इन्होंने मुझसे कहा कि मैंने CA क्वालिफाई कर लिया है, तो क्या इनके हथेली पर वैसे कुछ योग थे क्या? तो चीज़ों को थोड़ा क्लियर करता हूँ। ये इनका क्लोजअप पिक है, तो आपकी देखो क्लोजअप पिक, आपकी चीज़ों को अभी दिखाया जा रहा है हमारे द्वारा। तो ज़रूर से योग है, प्रोग्रेस लाइन आपकी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर से भी देखो, ये पॉजिटिव चीज़ों को ही दिखाया जा रहा है और कंटिन्यू बेसिस पर है। कुछ राहु लाइन भी है, उस चीज़ का भी मैं परिचय उपाय दोनों ही दे दूंगा, वो नेगेटिव सेंस में आएंगी। बाकी प्रगति के योग काफ़ी अच्छे हैं आपके, और स्ट्रांग आपकी फेट लाइन जो कि आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक मुझे दिखाई पड़ रही है। ये तो बहुत अच्छी बात है कि भाग्य का साथ आपको कंटिन्यू बेसिस पर मिलता हुआ नजर आ रहा है। और सबसे अहम बात है कि आपकी सूर्य रेखा एक से ज़्यादा है आपके हथेली पर। ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। अगर आपकी सूर्य रेखा अच्छी होती है तो इस केस में व्यक्ति अपने काम को लेकर एक्यूरेट होते हैं, पढ़ाई लिखाई में भी अच्छे ही होते हैं, सफलता को ज़रूर से पाते हैं। और एक सूर्य रेखा आपकी और सी बढ़ रही है, बड़ी ज़बरदस्त बढ़ रही है। और बुध रेखा अभी इसी एज से जब इतनी अच्छी है तो पैसे तो बहुत कमाओगे आप, पैसे तो रख नहीं पाओगे आप, बहुत कमाओगे, बहुत ज़्यादा पैसे कमाने के शानदार योग है आपके हथेली पर, शानदार, जानदार, जबरदस्त योग। और सबसे अहम बात है, मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग भी 36 वर्ष के बाद के आपके हथेली पर डेवलप्ड थे। और यहाँ से भी देखो, एक बुध रेखा आपकी और भी बन रही है, मतलब खतरनाक। और मूलतः आपके पाम के स्ट्रेंथ के हिसाब से आपके प्लैनेट्स में काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ है। तो ये भी एक अहम बात है जो कि आपके हथेली मुझे बता रही है। चाहे आपका शुक्र हो जाए, चाहे वो आपका मंगल हो जाए, चाहे वो आपका दोनों ही मंगल हो जाए, चाहे वो आपका चंद्रमा हो जाए, और अपर प्लैनेट्स भी आपके अच्छे कंडीशन में है।
तो ये पॉजिटिव बात था, इस केस में व्यक्ति पैसे ना कमाए ये पॉसिबल ही नहीं है। तो मेन हाईलाइटेड इनके जो हाथ का है वो एक इनके माइंड रेखा, हार्ट लाइन, सीमियन लाइंस, इस तीन लाइन को लेकर कंफ्यूजन है। तो उसको पहले मैं सर्वप्रथम क्लियर करना चाहूंगा। देखो ये है तो आपकी सीमियन लाइंस, ये तो कंफर्म है, ये तो कंफर्म है कि ये आपकी सीमियन लाइंस है, ये कंप्लीटली आपके तले मुझे बता रही है। तो माइंड रेखा और हार्ट लाइन जब मर्ज कर जाए तो उसको हम सीमियन लाइंस की श्रेणी में डालते हैं। अब दूसरी ये लाइन क्या है, तो अगर जहां तक मुझे समझ में आ रहा है ये आपकी एक शुक्र वलय के ब्रांचेस हैं जो कि कुछ कुछ अमाउंट में डिस्टर्बेंस अवस्था में ज़रूर से है। अब फिर ये बताओ गुरुजी कि ये लाइंस कौन सी है, ये वाली। तो देखो अगर इसको आप ठीक से देखने का प्रयास करेंगे ना और ठीक से समझने का प्रयास करेंगे, यहाँ से एक लाइन निकल के आपकी इस ये अटैच्ड कर रही है, ये वाली देखो, यहाँ से एक लाइन निकल के अटैच्ड कर गई और सीधा आपके बुद्ध पर्वत पे गई। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग लाइन है। एक तो आपके डिस्टर्ब शुक्र वलय है, इसको बहुत हद तक डिस्टर्ब नहीं मानूंगा, लेकिन मैं कह सकता हूं कि डिस्टर्ब है। और इस यहां पर से भी देखो कुछ कुछ ब्रांचेस हैं। तो ये वाली लाइन का क्या फल आएगा, तो देखो ये वाली लाइन का फल आपके पॉजिटिव वे में जा रही है। अगर यही लाइन सीधी हो जाती तो फिर ये तो नेगेटिव था, लेकिन ये वाली लाइंस ना आपके पॉजिटिव वे में जाएगी। बुद्धि से जुड़े हुए कार्य में आपको सफलता मिलेगी, जो कि इस लाइन का फल है और जो आपकी ज़िंदगी पर मिलने वाला है बहुत जल्दी। तो ये एक पॉजिटिव सेंस की बातें थी जो मैंने बताया आपको। बाकी अभी मैं नेगेटिव सेंस पर विचार करूंगा थोड़ा। नेगेटिव सेंस आपका कह सकते हैं हम कि आपकी माइंड रेखा पर ना यवा आकृति बहुत शानदार है। ये एक यवा आकृति है जिसका एक्टिवेशन एज आपका बत्तीस वर्ष से लेके आपके तकरीबन अड़तीसवें वर्ष की है। इस पार्टिकुलरली एज में कुछ मानसिक दबाव आपकी ज़िंदगी पर आ सकती है, तो यहीं पर से उपाय भी देना उचित रहेगा। तो देखो जब माइंड रेखा में ऐसी प्रॉब्लम आई तो सीमियन लाइंस एक तो आपको इमोशनल बनाती है, दूसरी अगर आपकी दबाव हो गई ज़िंदगी पर तो वो भी एक परेशानी का सबक है। तो इस अवस्था में आप क्या करें, आपने जान लिया कि मुझे बत्तीस से लेके अड़तीस वर्ष के बीच में प्रॉब्लम्स आएंगी, तो उस समय कम सोचने पर ध्यान देना है और अभी से अगर इसका आप उपाय करें तो अपने आप को शांत करने का प्रयास करें। ये आपको क्या देता है, ये आपको अशांत रखता है। तो कोशिश करें कि अपने आप को शांत करें और शांत करके कोई भी कार्य को करें। ये आपका एक प्रयास होना चाहिए आपकी ज़िंदगी को लेके। तो और तीसरी सबसे अहम उपाय इसकी है कि है तो ये बत्तीस साल की बातें और युवा आकृति तो है, तो बस मेडिटेशन का अभी से ही आपको सहारा लेना है। अभी पाँच मिनट कर लो, इसको बढ़ा के दस मिनट कर लो, पंद्रह मिनट कर लो। आपकी इच्छाएं ही आपके एनर्जी का कारक बनती हैं। तो जैसे जैसे आपकी इच्छाएं बढ़ेंगी वैसे वैसे आपके एनर्जी भी बढ़ेगी, और आपकी इच्छाएं जब बढ़ती है जब आपको किसी भी काम करने से बेनिफिट होता है। तो आपको पाँच मिनट करने के बाद कुछ फील होगा, फिर आपको दस मिनट करने के बाद कुछ फील होगा, फिर आपको पंद्रह मिनट करने के बाद कुछ फील होगा। इसलिए मैंने आपकी ज़िंदगी पर ना अपने हिसाब से नहीं थोपा है, आपके हिसाब से चीज़ों को समझाया है, आपके हिसाब से मैं चाहता हूँ कि उस चीज़ का आपको फ़ायदा आए।
तो बस ये कर लो, ये बढ़ाते जाओ और ये एज भी आपका निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहला तो एक नेगेटिविटी ये था। सेकेंड वन आपकी है, कुछ राहु लाइन आपकी है कंप्लीटली बेसिस पर, जब भी है, जब जीवन रेखा पे आऊँगा तो एज को बखूबी दर्शा दूंगा मैं। तो इस केस में क्या करना चाहिए, तो एक एंड ओनली उपाय, वन एंड ओनली उपाय इसका आप कर सकते हैं। शिवलिंग पर जल चढ़ाना है, सूर्य की आराधना करना है और महादेव को पकड़ लेना है। इसके उपरांत ना तो कभी किसी को ज़रूरत पड़ेगी किसी और उपाय की, और ना ही कभी किस इस, इस केस में कभी किसी को ज़रूरत पड़ी है। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ आपको क्योंकि देखो क्या है ना, एक सिंपल सा बात है, खाते तो सब वही खाना है, लेकिन एक मन की भी मानसिकता होती है ना कि कौन खाना मेरे ज़्यादा फ़ायदेमंद है, कौन ख़राब है। कभी आप ये सोच लोगे कि ये आपके लिए ख़राब है तो वो आपके लिए ख़राब ही हो जाएगा। लेकिन एक सबसे अहम बात है, ये एग्जाम्पल यहाँ पर सूट नहीं किया, मैं समझ पा रहा हूँ, आप मेरी भावनाओं को नहीं समझ पा रहे होंगे। यहाँ पर ये एग्जाम्पल सूट करेगा कि महादेव से बढ़ के कोई भी नहीं है, वो सर्वे सर्वा है। तो इस आधार पर आप उनको पकड़ लेंगे तो फिर नीचे पद के लोगों को पकड़ने की क्या आवश्यकता है आपको, या नीचे पद के काम करने की क्या आवश्यकता है, या नीचे पद के पदाधिकारी को पकड़ने की क्या आवश्यकता है। वो खुद में बहुत बड़े हैं, सबसे ऊपर हैं, सबसे बली हैं, सबसे सहनशील हैं, सबसे पराक्रमी हैं, सबसे अटल हैं, सबसे अडिग हैं। मतलब शब्दें कम पड़ जाएंगी उनके तारीफ हेतु। यही समझ लो आप, शब्दें कम पड़ जाएंगी तो शब्द पे नहीं जाना है, भावनाओं पे जाना है, भावनाओं पे जाके आपको उनको पकड़ लेना है। चलिए जी, आपकी ये लाइंस मिट जाएंगी और बाकी मैं व्हाट्सएप पर और कुछ उपाय का डिस्कशन कर लूँगा, इसी के रिगार्डिंग है, इसके उपरांत कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, वो डेट टाइम इन चीज़ का मैं बता दूंगा इनको। तो ये इनके कुछ नेगेटिविटी थे जिसका मैंने परिचय कराया। और शुक्र वलय का थोड़ा मूड स्विंग का प्रॉब्लम तो रहता है, ये तो बहुत आम बात है, तो इसके लिए मूड को कंट्रोल रखें। और इनका एक और प्रश्न, अभी तो प्रश्न पर चला ही नहीं हूँ मैं, अभी प्रश्न पर चलता हूँ, व्यापार करूँ या नौकरी करूँ। देखो आपकी सूर्य रेखा बड़ी स्पष्ट है, फिलहाल कुछ दिन तो अपने आप को स्टैब्लिश करो, उसके बाद व्यापार आपको करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपके पास अपॉर्चुनिटी आ जाएगी और वो अपॉर्चुनिटी आप ना चाहते हुए भी ग्रैब कर लेंगे और उसको ग्रैब करके आप काम करना शुरू कर देंगे। ये मैं लिख के दे दूँ आपको, तो व्यापार में आपको ज़्यादा मगजमारी नहीं पड़ेगी, समझिएगा। ये खुद ब खुद आपके ज़िंदगी पर बनने लगेगा, दिखने लगेगा, करने लगोगे आप। ये आपके 28 ईयर्स के बाद सक्रिय हो जाएगी आपके ज़िंदगी पर। तो इसके लेके ज़्यादा लोड नहीं लेना आपको, जिसको लेकर लोड लेना है फिलहाल अभी नौकरी की तरफ ध्यान देना है, दिमाग को भटकाना नहीं है। परस्पर परामर्श लेते रहिए आप हमारे से जब भी आपके दिमाग में भटकने की प्रॉब्लम आए, क्योंकि वो काफ़ी ज़रूरी है। शुक्र वलय जब डिस्टर्ब रहता है ना तो इंसान को पुशअप की आवश्यकता पड़ती है, ये इनकी लाइफ लॉन्ग आवश्यकता पड़ेगी। लाइफ लॉन्ग तो मैंने ज़्यादा कह दिया, बत्तीस पैंतीस तक तो ज़रूर से पड़ेगी, उसके बाद चीज़ों को आप खुद भी समझ जाएंगे।
तो ये इनके कुछ क्वेश्चंस थे। एक और क्वेश्चन था आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, और इसी क्वेश्चंस के आधार पर मैं इनके जीवन रेखा का भी विश्लेषण कर दूंगा। तो कुछ राहु लाइन थे, एक तो आपके इक्कीसवें वर्ष में थे, चौबीसवें वर्ष में बड़ी तरक्की के योग थे, एक तरक्की तो आपको मिल ही गई आपकी ज़िंदगी पर, उसके बाद से ज़िंदगी स्मूथ चल रही है। एक तकरीबन आपके अट्ठाईसवें वर्ष में दिक्कत है, और एक तीसवें वर्ष में दिक्कत है, एक थर्टी सिक्स में दिक्कत है। तीसवें वर्ष में दिक्कत के साथ तैंतीसवें वर्ष में, बत्तीसवें वर्ष में एक बड़ी प्रगति के योग भी हैं। छत्तीसवें वर्ष में कुछ प्रॉब्लम है, बयालीसवें वर्ष में प्रॉब्लम है, फिर चौवालीसवें वर्ष में एक बड़ी तरक्की के योग भी हैं आपके हथेली पर, और फिर आगे आपकी जीवन रेखा स्मूथ है। एक आपकी चौवनवें वर्ष में तरक्की है, फिर तकरीबन आपका अंठानवे वर्ष में फिफ्टी एट ईयर्स में तरक्की है, फिर तकरीबन सिक्सटी ईयर्स में कुछ दिक्कतें हैं, और आपकी देखो तो सिक्सटी फोर में कुछ तरक्की है, फिर सिक्सटी सिक्स में, सिक्सटी एट में कुछ तरक्की है, फिर सेवेंटी टू में फिर ज़िंदगी आपकी मस्त चल रही है। सेवेंटी टू के बाद भी आपकी कुछ एक ट्रायंगल बनी हुई है जो आपको प्रॉपर्टी का सुख देंगी। तो कुछ ये दिक्कतें जो मैंने एज का भी इंडिकेट दिया ना, इस एज को ज़्यादा लेकर प्रेशर लेना है नहीं माथा पर, क्योंकि मैंने जो आपको उपाय बताया ना उसको आप करोगे तो ये प्रेशर खुद ब खुद खत्म हो जाएगा, लाइन्स मिट जाएंगे, ज़िंदगी स्मूथ ही चलेगी। और इतनी भी ताकतवर राहु लाइन नहीं थी कि ज़्यादा परेशान करे। अगर आप हमारे उपाय को नहीं मानेंगे तो परेशानी आएगी। बस सीधा एक वर्ड में समझ लो कि आप अगर उपाय को नहीं मानेंगे तो ये राहु लाइन ही है और ये लोगों को परेशान ही करती है। चलिए जी, तो ये इनके सारे प्रश्न का उत्तर किया मैंने। अभी इनके हथेली का मैं विश्लेषण करूंगा, पूर्णतः चीज़ों को स्पष्ट रूप से दिखाऊंगा, तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। सबसे पहले मैं इनका दूसरा पिक दिखाना चाहूंगा। ये देखो इनका दूसरा पिक, तो यहां से चीज़ों को स्पष्ट किया जाएगा अभी। तो सबसे पहले इनकी स्क्वायरस पाम है, तो व्यक्ति बड़े ज़िद्दी किस्म के होते हैं और ये कहीं ना कहीं अपने ज़िंदगी पर अचीवमेंट को ज़रूर से पाते हैं, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। सारे ही प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, सारे ही प्लैनेट्स में। इस केस में क्या होता है ना कि व्यक्ति को राजयोग की प्राप्ति होती है सिक्सटी परसेंट, ज़िंदगी बहुत अच्छी बीतती है आपकी, गुलाबी है तो धन को अट्रैक्ट भी करेगी, और स्ट्रांग आपकी थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति भी प्रबल है, तर्क शक्ति भी अच्छी है, डिजायर्स के बहुत ही अच्छे योग थे, तो व्यक्ति डिजायरेबल होते हैं, अपने काम को बड़े सहजता बड़े ईमानदारी के साथ करते हैं। सेकंड फैलेंज का बड़ा होना ही इस चीज़ का परिचय कराता है कि आपके अंदर कार्य करने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा रहेगी। स्ट्रांग यवाकृति, जब भी ज़रूरत हो सपोर्ट की आवश्यकता वो आपको मिल जानी है। इच्छा शक्ति तर्क शक्ति दोनों ही शानदार, इस दोनों ही अवस्था में व्यक्ति बहुत तेज तर्राक होते हैं, अपनी इच्छाओं के लिए ये कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार है और इनकी इच्छाएं बहुत अडिग हैं, बहुत अटल हैं। तो ज़बरदस्त आपकी थंब जो कि आपके व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है, जो कि आपकी बहुत शानदार है। अभी चलते हैं समझदारी के लूप की तरफ, चीज़ों को स्पष्ट रूप से दिखाया जाएगा अभी, तो बस चीज़ों को समझना है, देखना है। तो समझदारी की लूप काफ़ी अच्छी है, तभी तो आप समझदार हैं। पढ़ना भी बेवकूफ़ का काम थोड़ी है, पढ़ना तो समझदार लोगों का काम है। और जो इन्होंने अचीवमेंट को अपनी ज़िंदगी पे पाया है, ये जो C.A के प्रिपरेशन कर रहे हैं या कर रही हैं, वो इस चीज़ को बखूबी समझेंगे या समझेगा, जो भी है समझेंगी या समझें समझेगा, तो वो इस चीज़ को ज़रूर से समझ पाएगा कि मैं क्या बताने का कोशिश कर रहा हूँ। अगर इन्होंने क्वालिफाई किया है तो ये इनकी मेहनत थी, ये इनकी समझदारी थी, ये इनकी लगन थी, ये इनके लॉजिकल टच था जो इनके हथेली पर आ रहा है।
तो समझदारी बहुत ही अच्छी है आपकी और स्ट्रांग लाइंस आपके हथेली पर मौजूद है। इंसान बहुत ही अच्छे होते हैं दिल से, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना सी नहीं रहती। कुछ इंट्रोवर्ट के नेचर है तो हल्के फुल्के व्यक्ति शाई नेचर के हो सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे चीज़ों को समझ जाते पकड़ लेते हैं। बृहस्पति फिंगर बड़ी है तो लीडरशिप क्वालिटी के योग है और बृहस्पति भी इनकी अच्छी है। तो इस आधार पे कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाएँगे। प्रारंभिक समय में कुछ राहु लाइन वगैरह था ना, कुछ दबाव था, तो पारिवारिक स्ट्रेस आपकी ज़िंदगी पर ज़रूर से रहा होगा, जो कि आपकी मुझे प्रारंभिक समय की स्थितियाँ बता रही हैं। बाकी ईगो हर्ट की प्रॉब्लम है, मन में कुछ ठानोगे तो उसको करने के लिए जान लगा दोगे आप लोग। ये आपकी एक इनर मानसिकता होती है जो कि आपके हथेलियों में बखूबी बता रही है। फिर देखिए आपके हथेली पर इनकी सैटर्न फिंगर, सैटर्न फिंगर का हल्का झुकाव है आपके सन के तरफ, तो ये आपकी कैलकुलेटिव पर्सनालिटी को इंडिकेट करती है। सन फिंगर दोष मुक्त है तो व्यक्ति बड़े लॉजिकल होते हैं, बड़े हिम्मती होते हैं, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। बुध फिंगर का छोटा होना, डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम और उसके साथ शुक्र वलय होना, तो ऐसे व्यक्ति अपनी ज़िंदगी को डिस्ट्रॉय कर लेते हैं। तो उसी डिस्ट्रॉय से बचने के लिए आपको जब भी ये लगे कि मेरे लाइफ पे कुछ तरक्की नहीं मिल रही, कुछ और मिलना चाहिए था, तो आप हमारे से ज़रूर बात करना। मैं आपके साथ खड़ा हूँ, मैं आपको मार्गदर्शन दिखाने के लिए हमेशा ही खड़ा हूँ, क्योंकि आपकी हथेली अच्छी है, पैसे कमाने वाली हथेली है और धन को कमा लेना, बस यही समझ लो आप। और एक गुरु की तरह, एक मार्गदर्शक की तरह, एक आपके मोटिवेशनल स्पीकर की तरह भी मैं आपके साथ ज़रूर से खड़ा हूँ। हर एक एक्सपेक्ट से मैं आपके साथ खड़ा हूँ, जिस भी चीज़ की आपको ज़रूरत है, क्योंकि आपकी ज़रूरत है मैं देख पा रहा हूँ। डिसीजन अभी बहुत संभल के लेना, क्योंकि आपकी इनर सफलता मिली है बहुत बड़ी, और इस सफलता को कम मत होने देना, इस सफलता को ख़राब मत होने देना, इस सफलता को कहीं भी किसी भी प्रकार से दिक्कत फील मत करवाना, इस सफलता, ये सफलता जो आपको मिली है, क्योंकि उसके आसार भी आपके हथेली पर, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो प्रॉब्लम को बस समझने का प्रयास करिए। मूड स्विंग की प्रॉब्लम है, डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम है, तो कभी भी कोई निर्णय ले, निर्णय लेना है तो उसको सोच समझ के लेना है, पूछ के लेना है, क्या दिक्कत है। दस मिनट के लिए अपनी ज़िंदगी को दांव पर नहीं लगाया करते, तो वो आप समझ लेना। बाकी अभी मैं दिखाऊं आपको तो आपकी बृहस्पति, तो बृहस्पति इनकी है अच्छी, नो डाउट। कुछ स्ट्रेस रहे हैं, नॉमिनल से धोखा मिला आपको ज़िंदगी पर, आपकी ज़िंदगी पर वो तो मिला ही होगा, ये तो योगी थे धोखा वाले, वो तो ज़रूर से मिलता है इस केस में। बाकी परोपकार के अच्छे योग है तो व्यक्ति परोपकारी होते हैं, और यहाँ पर से एक स्क्वायर भी बन रहा है इस केस में, बृहस्पति की पॉजिटिविटी को इंक्रीज कर रहा है। छत्तीस के बाद ज़िंदगी इन लोगों की अच्छी होती है, और बाकी कुछ काफ़ी अच्छे परोपकार के योग है तो व्यक्ति परोपकारी होते हैं, अपने कार्य को बड़े सहजता बड़े ईमानदारी के तहत करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती, और बिना मेहनत के तो कोई सफलता आपकी ज़िंदगी पर नहीं मिलती, ये कहाँ से मिलेगी।
और एक सरकारी क्षेत्र से बड़े अच्छे योग आ रहे हैं आपकी ज़िंदगी पर धन लाभ के, बड़े खतरनाक योग आ रहे हैं। कुछ डिस्टर्ब शुक्र वलय भी थी, ये वाली हल्की सी देख लो, यहाँ से देख लो, ये कुछ डिस्टर्ब शुक्र वलय भी आपके हथेली पर थी, लेकिन सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग भी आपके हथेली पर थे कंप्लीटली। इस केस में सरकारी क्षेत्र से धन लाभ तो ज़रूर से होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बाकी लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार है, बड़े सहजता के साथ अपने काम को करते हैं, बेसिक नॉलेज अच्छा होता है, चीज़ों को समझ के ये लोग अप्लाई करते हैं अपने लाइफ पर। यहाँ से दबाव है, जैसा मैंने बताया, ये मेहनती है। और भाग्य रेखा आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक है तो भाग्य का दिक्कत नहीं है। एक ब्रांचेस आपके सूर्य की तरफ से भी जा रही हैं। इस केस में व्यक्ति को विदेशी धरती से धन लाभ या विदेश की यात्राएं होती हैं, ये तो कंफर्म था। बाकी पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तर ये सात, और इस सूर्य रेखा को मैं स्पष्ट करने के लिए ना इनका दूसरा पिक दिखाना चाहूंगा, ये वाला। ये देखो कंप्लीटली इनकी सूर्य रेखा यहाँ से मुझे दिखाई पड़ रही है, एक से ज़्यादा ही अमाउंट में है। इस केस में व्यक्ति को कम मेहनत में ज़्यादा फायदा मिलता है और ये लोग टैलेंटेड होते हैं। सबसे बड़ी बात है ये लोग टैलेंटेड होते हैं। और एक सूर्य रेखा आपकी यहाँ से भी बढ़ रही है तो व्यक्ति को उच्च स्तरीय वैल्यू मान सम्मान मिलेगा। यहाँ से भी एक देखो सूर्य रेखा सी बन रही है, इस केस में वैल्यू मान सम्मान जरूर मिलता है। डिस्टर्ब शुक्र वलय था, ये थोड़ा मूड स्विंग की प्रॉब्लम को इंडिकेट करता है, तो मूड स्विंग मत होने देना आप अपनी। मूड स्विंग होगा तो ये प्रॉब्लम्स आपको करेंगी, ये बहुत नॉमिनल है इस केस में। लेकिन शुक्र वलय इतना भी डिस्टर्ब नहीं था। अगर आप शुक्र वलय को ठीक से देखने का प्रयास करें तो यहाँ से एक लाइन सी गई हुई है और ये शुक्र वलय कम से कम ये मोटा तो है, ताज़ा तो है, मोटा ताज़ा तो है। इस केस में डिस्टर्बेंस तो है हल्की फुल्की, तो थोड़ा परेशान आपको ये ज़रूर से करती है, बट इतनी भी परेशानी नहीं होती इसकी वजह से जिसके वजह से आप बहुत परेशान रहो। लेकिन बुध फिंगर छोटी होने की वजह से ना निर्णय लेने में परेशानी होती है। थोड़ी बहुत मूड स्विंग अगर ये इंडिकेट करती है, दस परसेंट ही मान लो इसने मूड स्विंग करा दिया आपका, तो परेशानी तो आपको ज़िंदगी पर आ ही जाती है ना। तो इसलिए थोड़ा सा परामर्श लेके कार्य करना। बाकी दो सूर्य रेखा है, कोई दिक्कत नहीं है, मस्त आगे आपकी तरक्की है और आगे एक बड़ी एक्सटेंड भी कर रही है, ये भी बड़ी खूबसूरत है। और सन मरकरी काफ़ी अच्छे पोजीशन में आपके हथेली पर। इस केस में व्यक्ति को हंड्रेड वन परसेंट समझो तो मिलता ही मिलता ही। इनकी सन मरकरी यहाँ से आप फील करो, ये वाली है यहाँ से है आपकी सन मरकरी काफ़ी अच्छी है। कुछ मरकरी पर लाइंस भी है आपके, सूर्य पर भी कुछ लाइंस है आपके, तो ये आपके टैलेंटेड होने का परिचय करा रही हैं। और यहाँ से एक लाइंस आपकी कह सकते हो ये हार्ट लाइन का थोड़ा ब्रांचेस था, लेकिन ये पूरा हुआ नहीं। और मंगल का पोर्शन आपका ये था। इस केस में व्यक्ति क्या होता है ना, सबसे एक अहम बात समझो आप, मंगल आपका स्ट्रांग है, दोनों ही मंगल आपका, दोनों ही मार्स आपका काफ़ी ज़्यादा शानदार है। इस केस में व्यक्ति काफ़ी एनर्जेटिक होता है, अपने कार्य को बड़े एनर्जी के साथ करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि गुरुजी ये तो हार्ट लाइन का ब्रांच था लेकिन ये पूरा हुआ नहीं, तो ये भी तो हार्ट लाइन का ब्रांच हो सकता है ना। तो देखिए ये पहले मुझे भी लगा था, लेकिन जब मैंने चीज़ों को स्पष्टता से देखा ना, तो अगर ये सीमियन लाइंस इनके हथेली पर प्रेजेंट नहीं होती तो ये हार्ट लाइन का ब्रांच मैं इसको मान लेता, लेकिन जब सीमियन लाइंस प्रेजेंट हो तो ये शुक्र वलय भी आपका हो सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और एक डिस्टर्ब शुक्र वलय आपके यहाँ से भी मुझे दिख रही थी, हालांकि ये वाली रेखा डिस्टर्ब नहीं है तो इसके रिगार्डिंग कोई साइड इफेक्ट नहीं है, साइड इफेक्ट तो यहाँ से आती है और पूरी अमाउंट में नहीं है तो हल्की फुल्की साइड इफेक्ट, टेंशन, ये सब चीज़ें तो ये इंडिकेट करती ही करती है। तो थोड़ा मूड स्विंग है, इसलिए तो मैं कह रहा हूँ ना थोड़ा संभल जाना आप।
बाकी इनकी सीमियन लाइंस था तो इमोशनल है, और जो एज मैंने आपको बता दिया ना, इसमें तो कंप्लीटली बहुत दबाव आपकी ज़िंदगी पर आने वाला है। एक सॉलिड यवा आकृति है यहाँ पर, यहाँ से भी कुछ देखो तो मतलब कह सकते हो आप कि इनकी 40 42 तक दबाव है इनकी ज़िंदगी पर। उसके बाद से चीज़ें बहुत ही स्मूथ है, आगे भी लाइंस क्लियर है, हल्की हल्की सी बनी हुई है, तो सोचना कम करो, मेडिटेशन का सहारा लो, यही एक और आखिरी उपाय आपकी ज़िंदगी के लिए, नहीं तो फिर लाइफ को डिस्ट्रॉय कर दोगे आप अपने। ये भी इंडिकेशंस आपके हाथ पर है, तो मेडिटेशन का सहारा लें, कोई दिक्कत नहीं होगा आपके लाइफ पर, कोई परेशानी नहीं होगी, मैं बोल रहा हूँ। और दूसरा, ईश्वर की भक्ति में रहें, सूर्य को जल दे और साथ साथ शिवलिंग पर भी जल चढ़ाए, ईश्वर की आराधना करें, महादेव की पूजा करें, जरूरी है आपके लिए। और स्ट्रांग आपकी चंद्रमा, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं बहुत अच्छे पर्सनैलिटी को होते हैं, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है और साथ साथ आपके कुछ मनी मैनेजमेंट के लाइंस भी आपके हाथ पर, चंद्रमा अच्छे तो पैसे की फ्लो अच्छी बनी रहती है। तो चंद्रमा अच्छी है आपके इस केस में, इंसान लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, पैसा भी कमाते हैं। और स्ट्रांग आपकी केतु पर्वत पर फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन, तो व्यक्ति के आकस्मिक धन लाभ होती है। शुक्र जबरदस्त है आपका, जबरदस्त। और कुछ स्ट्रेस का लाइन है तो पारिवारिक स्ट्रेस है थोड़े, और बाकी मनी की अच्छी लाइन है तो व्यक्ति पैसा जरूर से कमाते हैं, पैसे कमाने में दिक्कत नहीं है, पैसे तो कमाओगे आप, पैसे तो कमाओगे आप। बाकी लग्जरी के बहुत ही अच्छे योग, और मंगल भी आपकी काफ़ी स्पष्ट, मंगल पे कुछ लाइन्स आपके हथेली पर हैं। इस केस में क्या होता है ना, ये लाइन्स आपको थोड़ा चिंता भरा नेचर दर्शाती हैं, लेकिन आप एक बात को तो याद रखना है, आप वैसे पराक्रमी हो, कुछ ट्रायंगल्स वगैरह हैं, कुछ स्क्वायर्स वगैरह हैं, कुछ ट्रायंगल्स भी हैं, इस केस में प्रॉपर्टी वगैरह मिलता है, लेकिन एक बात को आप मेरे जहन में बैठा के रखो कि आपकी राहु लाइन आपके हाथ में बहुत ज़्यादा है और आपकी माइंड रेखा में बहुत डिस्ट्रैक्शन है, इस बात को तो आप याद ही रख लो, ये याद रखना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी भी है। और दूसरी सबसे अहम बात है, राहु लाइन भी आपके हथेली पर हर तीन चार साल पे मौजूद है, जो मैंने आपको इंडिकेट किया। तो यहाँ पर से उपाय तो ज़रूरी है आपके लिए जो मैंने आपको दिया है, नहीं तो ऑब्स्टेकल आपके लाइफ पे आते रहेंगे, ये भी एक बहुत बड़ी परेशानी है। बाकी दोहरी जीवन रेखा का काम कर रही है आपकी जीवन रेखा, एक मंगल रेखा भी है, यहाँ से भी है, तो इस केस में व्यक्ति को दिक्कतें नहीं होती लाइफ में, ज़िंदगी स्मूथली निकल जाती है। लेकिन जिस कामयाबी की एक्सपेक्टेशंस आप रखते हैं वो कामयाबी आपके ज़िंदगी पर नहीं मिलती है। इस बात का मैं आपके हथेली से परिचय करा रहा हूँ, तो उसको लेके थोड़ा सा आपको कंसर्न रहने की आवश्यकता है और उपाय करने की आवश्यकता है, नहीं तो ऑब्स्टेकल आपके लाइफ पर बयालीस तैंतालीस वर्ष तक तो हैं। कंप्लीटली आपके माइंड रेखा पर भी जो स्थितियां हैं वो भी हमें बता रही हैं दबाव को लेके। बाकी यहाँ से फिर स्मूथ है और कह सकते हैं आप कि थोड़ी सी ये भी आपकी काम कर जाएगी माइंड रेखा को बचाव करने के लिए। शुक्र वलय तो यहाँ से भी आपकी हल्की हल्की से दिख रही है हमें, और इसको शुक्र वलय आप मान सकते हैं, लेकिन अगर एक स्ट्रांग लाइंस और सीधी हो और पतली हो, ये कहीं ना कहीं आपका बचाव करती है आपकी ज़िंदगी पर, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। मूड स्विंग की एक्स्ट्रा प्रॉब्लम यहाँ से भी है और बुद्ध फिंगर छोटी है यहाँ दोनों से ही है, तो ये कहीं ना कहीं बचाव कर रही है, लेकिन इसका कहाँ से अल्टरनेटिव आप लाओगे?
इसका अल्टरनेटिव के लिए जो मैंने आपको महादेव का बताया वो बस कर लो, इसके उपरांत कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ा मैं आपको डरा ही रहा हूँ, यही समझिए आप, इसलिए डरा रहा हूँ ताकि आप वो काम को करो, क्योंकि लापरवाही है आपकी। बाकी माइंड रेखा आपकी ठीक है, बयालीस वर्षों के बाद तो ठीक सी हो जाएंगी। यहाँ से भी एक नॉर्मल युवा आकृति है तो क्या बिगाड़ लेगी। अगर आप माइंड को शांत रख लोगे, मेडिटेशन कर लोगे, ज़्यादा फालतू की बातें दिमाग में नहीं चलाओगे तो ये कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगी आपका। अगर नहीं, अगर चलाते हो तो फिर ये बहुत कुछ बिगाड़ लेगी आपका। दोनों एक्सपेक्ट पे मैं ही आपको बातें बताया, बता रहा हूँ। तो ये तो कर लेना आप जो मैंने आपको उपाय दिया। बाकी इमोशनल है, इमोशनल नेचर पर थोड़ा कंट्रोल करिए आप। उसके बाद आपकी फेट लाइन काफ़ी जानदार है, मतलब ज़बरदस्त है। आपके केतु पर्वत के फिश के साथ ये फेट लाइन बनी और ये मस्त सी बनी है, मस्त और खतरनाक होकर आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक है। ये देखो कंप्लीटली। तो भाग्य का साथ तो मिलना ही मिलना है। आपके मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग छत्तीस के बाद भी हैं और एक सूर्य रेखा क्या दो दो सूर्य रेखा है, कम मेहनत में ज़्यादा फायदा मिलना ही है। आगे भी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग है। बुद्ध रेखा तो अति उत्तम है और एक स्ट्रांग मनी ट्रायंगल बनाई हुई है। यहाँ पर से देखो तो एक ग्रेटर ट्रायंगल भी हल्की सी मुझे प्रतीत हो रही है। इस केस में पैसे तो कमाओगे आप, लेकिन ऑब्स्टेकल है तो वही बचा नहीं पाते ऐसे लोग। यहाँ से आगे बुद्ध रेखा है तो बिजनेस भी आप कर सकते हो, जॉब के भी अच्छे इंडिकेशंस है। फिलहाल तो जॉब के लिए जाइए, आगे व्यापार के लिए फिर प्रयास करिएगा, वो खुद ब खुद आपके ज़िंदगी पर अपॉर्चुनिटी आ जाएगी। और पैसे थोड़ा जमा करने के लिए सोचो और पैसे को फालतू के वेस्ट मत करो, खर्च मत करो, उड़ा मत दो, ठीक है। और जो एज मैंने आपको बताया उसमें थोड़ा सा संभल जाना, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था इनके तरह का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्त रेखा दिखा कर सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।